हेलो दोस्तों मैं हूँ रविन कुमार और आप देख रहे हैं वाइफाई दोस्त चैनल आज मैं ऐसे आपको टिप्स देने वाला हूँ जो आपको पूरे यूटूब में कहीं नहीं मिलेगा जी हाँ मैं आज आपको बताऊंगा अगर आप लोग यूटूब वीडियो बनाना चाहते हैं अगर आप लोग यूटूब से भी कुछ पैसे को अर्ण करना चाहते हैं और आपके पास अगर ट्रैपोर्ड और माइक दोनों में से कोई भी चीज नहीं है तो आप एक प्रोफेशनल वीडियो बना सकते हैं और उस वीडियो पे ज्यादा भ्यू आने के चांसे जी हां आपके फेस वारे वीडियो से ज्यादा आपके अगर आप बीना ट्रैपोर्ड या माइक के वीडियो बनाते हैं तो उस वीडियो में आपका ज्यादा भी आने का चांस रहेगा आप जो मैं आपको ऐसे टिप्स देने वाला हूं जिसमें आपको ना कि ट्रैपोर्ड का बढ़ाने में कोई प्रैसानी नहीं आएगी तो तो प्लीज आप लिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल नर्पेशन दबा दीजेगा और आप हमें इस्टाग्राम पर फोलो कर सकते हैं उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे मिलेगा तो मैं आपको बता दो कि आप किस तरह से एक बिना टैपोड एंड माई के प्रोफेशनल वीडियो सूट कर सकते हैं जिसमें आपको क्या फायदा होगा मैं बता देता हूं सबसे पहला फायदा कि आप एक दिन में चार से पांच वीडियो सूट कर सकते हैं दूसरा कि आपको कोई अच्छ जगह खोजने की जोरत नहीं पड़ेगी आपको ए नहीं खोजना होगा कि बेग्राउंड अच्छा है या नहीं है अच्छा है जो कि ऐसे क्या होता कि अगर आप लोग फेस बीडियो बनाने वाले होते हैं तो आप लोग को बेग्राउंड खोजना पड़ता कि अच्छा recording video के बारे में जी यहां बस आपको क्या करना है कि आपको mobile phone में screen recording करना है बस अपने mobile को यहांपे लाना डाइरेक्ट आपको sound को record कर लेना हूँ और आप एक हमें बात बताइए मैं जो इस वीडियो को suit कर रहा हूँ यह भी बीना mic के suit कर रहा हूँ तो आप हमें comment box में जरूर बताइएगा क्या इसका sound quality आपको कैसा लग रहा है यह बस डाइरेक्ट फोन के mic से ही यह video suit हो रहा है और इसका मतलब recording हो रहा है तो अगर आप लोग को ऐसा लग रहा है कि मेरे पास अगर mic और tripod नहीं है और ऐसे 95% लोग होंगे जिनके पर tripod and mic होगा तो जिनके पर tripod और mic नहीं है उन सबसे मैं बोलना चाहूँगा कि आप अराम से screen recording video बनाईए और ज्यादा भी पाईए और इसमें अगर आप लोग को topic समझ में नहीं आ रहा है कि मैं screen recording में कौन सा topic पे video बनाऊँ तो मैं बता दूँ कि उसके लिए आप हमें comment box में comment कीजिए तो मैं अगले वीडियो में 5-10 ऐसे tips आपको बताऊँगा जिससे कि आप screen recording video बना सकते हैं जिसमें यह फायदा होगा कि screen recording video बनाने से बस आपको एक video complete करने में thumbnail tag title और video को suit करके editing करने में बस 15-20 मिट लगेगा वहीं अगर आप face video बनाते हैं तो एक video को complete करने में आपको एक घंटा से ज्यादा लग सकता है तो इससे क्या होगा कि आपको कोई background की जौरत नहीं पड़ेगा और आप ज्यादा से ज्यादा दिन में video बना सकते हैं और आपका ज्यादा view आने का chance रेगा ज्यादा subscriber gain होगा और ज्यादा wash time मिलने का पूरा संभाबना रहेगा अगर आप लोगो topic समझें नहीं आराज उस पर हमें comment कीजिए मैं उस पर वीडियो बना दूँगा तो अगर आपको यह video पसंद आया होगा तो पिलिज लाइक कर दिए क्योंकि बहुत मेहनत के बाद इस topic को मैंने आपके साथ share किया है और साथ इस channel पे नए है पहली बार visit क यह चैनल को सब्सक्राइब कर बेर नोटिवेशन दवा दीजेगा और आप हम इस्टेक्राम पर जबर फोलो कर लिजे लिंक वीडियो के नीचे मिलेगा तो जैहीन वंदे मात्रा